हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर JSSC में जो प्रीवियस ईयर में यहाँ पर प्रश्न पूछे गए हैं वो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं। और झारखंड अवर निरीक्षक प्रारंभिक परीक्षा दिनांक 27/8/2017 को जो परीक्षा आयोजित की गई थी उसमें JHARKHAND GK के जो महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे गए थे वो हम लोग यहाँ पर आज देखने वाले हैं। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स अगर वीडियो आएगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए। और चलिए हम लोग यहाँ पर आज देखते हैं कि झारखंड अवर निरीक्षक प्रारंभिक परीक्षा दरोगा की जो परीक्षा हुई थी दिनांक 27/8/2017 को, उसमें कैसे प्रश्न पूछे गए थे। फर्स्ट शिफ्ट का ये क्वेश्चन पेपर है। तो यहाँ पर आज का पहला प्रश्न जो है वो देख लीजिए। यहाँ पर यहाँ पर आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन झारखंड के स्वतंत्र मुख्यमंत्री रहे हैं? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन झारखंड के स्वतंत्र मुख्यमंत्री रहे हैं इनमें से? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, मधु कोड़ा रहे हैं। ठीक है, तो ये निर्दलीय मुख्यमंत्री रहे थे राज्य में और एकमात्र ये स्वतंत्र मुख्यमंत्री अभी तक रहे हैं झारखंड राज्य के मुख्यमंत्री मधु कोड़ा। तो ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, मधु कोड़ा ने झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में कितनी बार सेवा की है? ठीक है, मधु कोड़ा ने झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में कितनी बार सेवा की है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, मात्र एक बार ये मुख्यमंत्री रहे थे। कब कब रहे थे ये? तो ये रहे थे, तो मधु कोड़ा मुख्यमंत्री जो रहे थे वो 2006 से लेकर 2008 के बीच में रहे थे। कब रहे थे? 2006 से लेकर 2008 के बीच में ये मुख्यमंत्री रहे थे। और ये कब यहाँ पर जो कब से कब तक रहे थे, तो ये भी एग्जैक्ट डेट जो है वो जान लीजिए, 14 सितंबर 2006 से लेकर, ठीक है, 14 सितंबर 2006 से लेकर ये रहे थे आपका यहाँ पर आ, देख लीजिए 23 अगस्त, ठीक है, 23 अगस्त 2008 तक, ठीक है, 23 अगस्त 2008 तक रहे थे। तो ये 2006 से लेकर 2008 तक प्रथम झारखंड के स्वतंत्र मुख्यमंत्री रहे थे। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, हेमंत सोरेन ने झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में कितनी बार सेवा की है? ठीक है, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने झारखंड में मुख्यमंत्री के रूप में कितनी बार सेवा की है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो होगा, यहाँ पर जो होगा दो हो जाएगा। ठीक है, अब जो है यहाँ पर दो हो जाएगा, पहले ये जो था वो मात्र एक बार होगा, लेकिन अब यहाँ पर जो फिर से नए मुख्यमंत्री के रूप में चुने गए हैं तो ये दो बार मुख्यमंत्री के पद पर रह चुके हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इस यहाँ पर क्वेश्चन के हिसाब से एक यहाँ पर आंसर दिया गया है, लेकिन अब यहाँ पर जो है वो दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है, निम्नतम अवधि के लिए झारखंड के राज्यपाल के रूप में निम्न में से किसने सेवा की है? ठीक है, निम्नतम अवधि के लिए झारखंड के राज्यपाल के रूप में किसने सेवा की है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर option number B is on right answer हो जाएगा। ठीक है, वीसी पांडे। कौन? वीसी पांडे रहे हैं सबसे न्यूनतम कार्यकाल के लिए, यहाँ पर न्यूनतम जो है इनका कार्यकाल रहा है। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और सबसे सबसे अधिक जो समय के लिए रहे हैं वो सैयद सिब्ते रजी रहे हैं। ठीक है, कौन रहे हैं? सैयद सिब्ते रजी रहे हैं सबसे अधिक समय के लिए झारखंड राज्य में। अगला प्रश्न है यहाँ पर, अपटेट रॉक फॉस्फेट झारखंड के निम्नलिखित जिलों में से किसमें पाया जाता है? ठीक है, अपटेट रॉक फॉस्फेट झारखंड के निम्नलिखित जिलों में से किसमें पाया जाता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, पश्चिम सिंहभूम जिले में। किस जिले में? पश्चिमी सिंहभूम जिले में अपटेट रॉक फॉस्फेट जो है वो यहाँ पर पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, वर्तमान में झारखंड राज्य हर साल विभिन्न प्रकार के खनिजों के कितने लाख टन उत्पादन करता है? तो सभी तरह के जितने सारे खनिज है झारखंड में, तो कुल कितना उत्पादन करता है झारखंड राज्य? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो 160 टन। कितना? 160 टन। तो ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, बोकारो स्टील प्लांट जो एशिया में सबसे बड़ा है, निम्नलिखित देशों में से किसकी मदद से बना था? ठीक है, किसकी मदद से स्थापना की गई थी बोकारो स्टील प्लांट की, जो कि एशिया में सबसे बड़ा है यहाँ पर स्टील प्लांट? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सोवियत संघ की मदद से। किसकी मदद से? सोवियत संघ की मदद से। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, स्वतंत्रता से पहले पूर्वी सिंहभूम जिले का पूरा क्षेत्र किस जिले का हिस्सा था? ठीक है, स्वतंत्रता से पहले, आज़ादी से पहले पूर्वी सिंहभूम जिला जो था वो पूरा क्षेत्र किस जिले का हिस्सा था? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ओल्ड मानभूम जिला का। किस जिले का भाग था? तो ओल्ड मानभूम जिला का यहाँ पर स्वतंत्रता से पहले पूर्वी सिंहभूम पूरा क्षेत्र जो है वो हिस्सा था ओल्ड मानभूम जिला का। ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड का कौन सा जिला छत्तीसगढ़ और यूपी के साथ अपने सीमावर्ती हिस्सेदारी करता है? तो बहुत ही आसान सा सवाल है, अगर आपको मैप याद है तो आप आसानी से इसका आंसर कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, गढ़वा जिला। कौन सा जिला? गढ़वा जिला है जो छत्तीसगढ़ और यूपी के सीमावर्ती को जो है वो यहाँ पर टच करता है। तो ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। और अगला प्रश्न है, पारसनाथ मधुबन कहाँ स्थित है? पारसनाथ मधुबन कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, गिरिडीह जिला में। किस जिले में? गिरिडीह जिला में पारसनाथ मधुबन स्थित है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड में 50 एकड़ जमीन में एक बड़ा टैंक कहाँ स्थित है? झारखंड में 50 एकड़ जमीन में एक बड़ा टैंक कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ये है बसंत राय में। कहाँ पर है? बसंत राय में है। तो ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ये बसंत राय कहाँ स्थित है ये आपको मालूम होना चाहिए। तो ये याद रखिएगा, बसंत राय जो है यहाँ पर वो गोड्डा जिला में स्थित है। झारखंड के गोड्डा जिला में बसंत राय स्थित है और यहाँ पर 50 एकड़ जमीन में एक बड़ा टैंक स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय झारखंड राज्य में स्थित होगा। तो खेल विश्वविद्यालय की स्थापना किस शहर में की जा रही है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, रांची में इसकी स्थापना जो है यहाँ पर की जाएगी। ठीक है, तो राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय झारखंड में कहाँ पर स्थित होगा? तो ये रांची में स्थित होगा। ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड की कौन सी जनजाति स्थानांतरण कृषि करती है? इनमें से कौन सी जनजाति है जो झारखंड में स्थानांतरण कृषि करती है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सौरिया पहाड़िया जनजाति। कौन सी जनजाति? सौरिया पहाड़ी जनजाति है जो कि स्थानांतरण कृषि करती है। ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अनुसूचित क्षेत्र की परिभाषा से संबंधित भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची है? अनुसूचित क्षेत्र की परिभाषा से संबंधित भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची है? तो कि, किस अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्र की परिभाषा आता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, पांचवें अनुसूची में। किस अनुसूची में? पांचवी अनुसूची में आता है अनुसूचित क्षेत्र की परिभाषा। तो ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस स्तर पर झारखंड में सकल नामांकन अनुपात जी आई आर काफ़ी कम है? किस स्तर पर झारखंड में सकल नामांकन अनुपात काफ़ी कम है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, वरिष्ठ माध्यमिक स्तर। कौन सा स्तर? वरिष्ठ माध्यमिक स्तर पर जो है झारखंड में सकल नामांकन अनुपात काफ़ी कम है। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सा एक बहादुर मार्शल जनजाति है? तो इनमें से कौन सी जनजाति है जो एक बहादुर मार्शल जनजाति है? तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, खरवार जनजाति है। कौन सी जनजाति है? खरवार जनजाति है जो कि एक बहादुर मार्शल जनजाति है। तो ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, दलमी एक पुरातात्विक स्थल निम्न में से किस नदी के तट पर स्थित है? दलमी एक पुरातात्विक स्थल है और यह किस नदी के तट पर स्थित है, किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, स्वर्ण रेखा नदी के किनारे स्थित है, स्वर्ण रेखा के तट पर स्थित है दलमी, जो कि एक पुरातात्विक स्थल निगम है। ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सुल्तान सुआ की राजधानी थी? निम्नलिखित में से कौन सुल्तान सुजा की राजधानी थी? ठीक है, सुजा की राजधानी जो थी इनमें से कौन सी थी? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सुल्तान सुजा की राजधानी राजमहल थी। कौन सी थी? राजमहल जो थी वो सुजा की राजधानी थी। तो ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर, औरंगजेब के शासनकाल के दौरान दलेल सिंह ने मगर खान को हराया था जो कि डैश के शासक थे। तो वो कहाँ के शासक थे जो जिन्हें औरंगजेब के शासनकाल के दौरान दलेल सिंह ने मगर खान को हराया था? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ये कहाँ के थे? तो ये चास के थे। ठीक है, कहाँ के थे? चास के थे। तो ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। औरंगजेब के शासनकाल के दौरान दलेल सिंह ने मगर खान को हराया था जो कि यहाँ पर चास के शासक थे। ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, गौतम बुद्ध का जन्म किस स्थान में हुआ था? ठीक है, गौतम बुद्ध का जन्म किस स्थान में हुआ था? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी को जाके पता होगा लुम्बिनी में इनका जन्म स्थान है। कहाँ पर स्थित है इनका जन्म स्थान? तो ये लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था। तो ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, बर्फ काल आइस एज के समय की गहरी भूमिगत गुफा में पाई गई है। ठीक है, आइस एज में जो है यहाँ पर कौन सी गहरी भूमिगत गुफा पाई गई है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, इसको गांव। कौन सा गांव? इसको गांव है जो कि आइस एज में गहरी भूमिगत गुफा में पाया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड के बहत्तर प्राचीन मंदिरों में गांव मलूटी से किस वंश का संबंध है? मलूटी जो कि गांव मलूटी है उसका किस वंश से संबंध है? यहाँ पर प्राचीन मंदिर भी स्थित है, बहत्तर प्राचीन मंदिरों में जो है वो यहाँ पर गांव मलूटी किस वंश से संबंध है? तो इसका सही आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, ये पाल वंश से संबंध रखता है। किस वंश से? पाल वंश से। तो ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, झारखंड के बहत्तर प्राचीन मंदिरों में गांव मलूटी पाल वंश से संबंध रखता है। अगला प्रश्न यहाँ पर, चौसा की लड़ाई लड़ी गई थी। चौसा की लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी? जैसा कि आप यहाँ पर ऑप्शन में देख पा रहे हैं। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में। कब लड़ी गई थी चौसा की लड़ाई? तो ये पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में लड़ी गई थी। ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर, भारत में झारखंड को वन क्षेत्र के अंतर्गत क्षेत्र के अनुसार डैश स्थान दिया गया है। भारत में झारखंड को वन क्षेत्र के अंतर्गत, ठीक है, वन के मामले में कितने स्थान पर आता है पूरे देश में? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, बारहवां स्थान। कौन सा स्थान? बारहवां स्थान दिया गया है।
तो ये पुराना आंकड़ा है यहाँ पर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है, साल के बीज के लिए महत्वपूर्ण है। साल का जो बीज होता है उसके लिए यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा महत्वपूर्ण है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो इससे जो है यहाँ पर दो तरह के तेल बनाए जाते हैं, ठीक है। एक खाद्य तेल बनाया जाता है और एक जो है यहाँ पर औषधीय तेल बनाया जा बनाया जाता है, ठीक है। तो साल का जो बीज होता है यहाँ पर, ठीक है, साल जो कि एक औषधीय पौधा है और इसका जो है यहाँ पर औषधीय तेल भी यहाँ इसका बनाया जाता है इसके बीज का, और खाद्य तेल भी बनाया जाता है। इसके खाल का भी इस्तेमाल किया जाता है बहुत सारी चीज़ें बनाया बनाने के लिए, पत्ते का भी यूज किया जाता है। तो ये सभी तरह से महत्वपूर्ण है और यहाँ पर जो है वो ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ए एवं बी दोनों ही। अगला प्रश्न है यहाँ पर, इसके नाम इसके नरम फाइबर की वजह से तकिए और आवरण का कवर करने के लिए निम्नलिखित पेड़ के फल का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो इसके नरम फाइबर की वजह से तकिए और आवरण के आ, कब कवर करने के लिए निम्नलिखित पेड़ के फल का उपयोग किया जाता है। तो इनमें से कौन सा फल है जिसका उपयोग की तकिए का और आवरण को कवर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, ठीक है, इनमें से जो है वो कोई नहीं है। तो ये किसका बीज होता है? ये सेमर का, आप लोग अगर नाम सुने हो, अगर जानते हो तो ये सेमर का बीज होता है। किसका बीज होता है? सेमर का बीज होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ डी हो जाएगा सही आंसर, इनमें से कोई नहीं, न चपड़ा न बांस, और यहाँ पर कोई भी नहीं होगा। तो ये यहाँ पर सेमर का इसका बीज जो है वो इस्तेमाल किया जाता है, ये याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, झारखंड में निम्नलिखित में से कौन से पार्क अभ्यारण्य में चेरो राजाओं के समय में ऐतिहासिक स्मारक और किले हैं? झारखंड में निम्नलिखित में से कौन से पार्क और अभ्यारण्य में चेरो राजाओं के समय में ऐतिहासिक स्मारक और किले हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चेरो वंश का नाम आते ही यहाँ पर आप पलामू में चले जाइएगा, तो ये बेतला में स्थित है, ठीक है। बेतला जो है वो आप जो है वो लातेहार जिले में स्थित है, बेतला पार्क, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर झारखंड में निम्नलिखित में से कौन से पार्क अभ्यारण्य में चेरो राजाओं के समय ऐतिहासिक स्मारक और किले हैं? तो ये बेतला पार्क में है। ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ओलंपिक 1928 में भारतीय हॉकी टीम का पहला कप्तान जयपाल सिंह ने भारत के लिए पहली बार कौन सा पदक जीता था? ठीक है, तो ओलंपिक 1928 में भारतीय हॉकी टीम का पहला कप्तान, जो पहले कप्तान थे जयपाल सिंह, तो भारत के लिए आ, कौन से पदक जीते थे पहली बार? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, स्वर्ण पदक जीते थे। कौन से पदक? स्वर्ण पदक जीते थे। तो ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड राज्य का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो ये बच्चों वाला प्रश्न है और इसका ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, झारखंड के दक्षिण में कौन सा राज्य स्थित है? झारखंड राज्य के, आपको अगर मैप याद है तो आप आसानी से इसका आंसर कर सकते हैं। झारखंड राज्य के दक्षिण में कौन सा राज्य स्थित है? तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उड़ीसा यहाँ पर जो है वो दक्षिण राज्य में स्थित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थी यहाँ पर आज झारखंड अवर निरीक्षक प्रारंभिक परीक्षा में जो प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है, सत्ताईस आठ दो हज़ार सत्रह को फर्स्ट शिफ्ट में महत्वपूर्ण प्रश्न जो झारखंड GK के पूछे गए थे। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, ठीक है। और आप सभी को जैसा पता है कि हमारा हर संडे को यहाँ पर सुबह साढ़े नौ बजे और शाम के साढ़े छः बजे ऑनलाइन टेस्ट का आयोजन किया जाता है, ठीक है, ऑनलाइन टेस्ट का JSSC CGL के लिए। और इसके लिए मात्र आपको यहाँ पर दस रुपये भुगतान करने होंगे और भुगतान करने का माध्यम जो है यहाँ पर फ़ोनपे, पेटीएम, गूगल पे के माध्यम से आप यहाँ पर इस नंबर पर भुगतान कर सकते हैं और उसका स्क्रीनशॉट लेकर इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं और आप इस ऑनलाइन टेस्ट से जुड़ सकते हैं, भाग ले सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो है पसंद आई होगी, जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सके और जो है वो झारखंड के महत्वपूर्ण प्रश्न देख सकें।